Hello friends, competition community में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश के वन से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की। तो पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए, आज मेरा स्वास्थ्य उतना अच्छा है नहीं, तो एनर्जी थोड़ी आपको डाउन लगेगी, तो उसके लिए I am really sorry. चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश राज्य में क्षेत्रफल के आधार पर सर्वाधिक वन किस जिले में पाए जाते हैं? देखिए, आपसे जिला पूछ रहा है कि जिला और क्षेत्रफल के आधार पर, ना कि आपसे पूछ रहा है कि प्रतिशत के आधार पर। तो क्या चीज़ पाई जाती है? वन की बात हो रही है, मतलब सबसे ज़्यादा वन, वृक्ष या पेड़ किस जिले में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में? ऑप्शन है बालाघाट, सिवनी, मंडला और छिंदवाड़ा। ये मंडला होगा। देखिए, जब हम बात करते हैं सिवनी, मंडला और छिंदवाड़ा की, तो मंडला में भी वन पाए जाते हैं, छिंदवाड़ा में भी पाए जाते हैं, सिवनी में भी, लेकिन सर्वाधिक की बात करें तो बालाघाट जिला जो है यह प्रथम नंबर पे आता है मध्य प्रदेश में वन क्षेत्रफल की दृष्टि में रखने में। मध्य प्रदेश में वन के संबंध पर विचार करें। मध्य प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग 25.12% वन क्षेत्र मध्य प्रदेश में स्थित है, 2019 की रिपोर्ट के आधार पर। मध्य प्रदेश में जलवायु के आधार पर वनों को तीन भागों में बांटा गया है। वहीं मध्य प्रदेश में ही प्रशासनिक आधार पर भी वनों को तीन भागों में बांटा गया है। देखिए, तीनों जो कथन है बिल्कुल सही है, तो आपका हो जाएगा उपरोक्त सभी, क्योंकि आपसे पूछ रहा था कि सही कथन कौन सा है, तो उपरोक्त सभी जो कथन है वो सही है। देखिए, ये तीन आधार कौन कौन से हैं, तो एक हो जाता है संरक्षित वन, एक हो जाता है आरक्षित वन और एक हो जाता है अवर्गीकृत वन। मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक किस वृक्ष की अधिकता पाई जाती है? अब आपसे वन नहीं पूछ रहा, जिला नहीं पूछ रहा, पेड़ पूछ रहा है कि किस पेड़ की अधिकता सबसे ज्यादा पाई जाती है यहाँ पर। आम, सागौन, बरगद और शाल। देखिए, आम की बात करते हैं तो आम सर्वाधिक नहीं है मध्य प्रदेश में। बरगद की बात करें तो यह राज्य की चिन्ह है मध्य प्रदेश का। सागौन की बात करें तो सागौन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है मध्य प्रदेश में, और ये वही वृक्ष है या यह वही पेड़ है जिसकी लकड़ी से इमारतों का निर्माण किया जाता है, मतलब सोफे, कुर्सी, चेयर वगैरह इसकी लकड़ी से बनाई जाती है, जो कि बहुत मजबूत मानी जाती है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। ये देखिए, ये है सागौन के वृक्ष। सागौन के वृक्ष जो होते हैं इनका तना काफी लंबा होता है और ये ऊपर जाके फैल जाते हैं। संपूर्ण भारत के कुल तेंदूपत्ता उत्पादन में कितने प्रतिशत उत्पादन मध्य प्रदेश से होता है? देखिए, जो ये तेंदूपत्ता है ना, इस तेंदूपत्ते से पत्तल या प्लेट्स बनाई जाती थी। आपने कभी भोज में, गांव में भोज किया हो तो आपको पता होगा कि वहां पे जो पत्तल और प्लेट्स का उपयोग किया जाता है वो तेंदूपत्ता से ही बनी होती है। तेंदूपत्ता बीनने के लिए बहुत सारी योजनाएं भी चलाई जा रही हैं भारत सरकार के द्वारा, जिसमें से एक चरण पादुका योजना भी है, जिसमें पैरों पे चप्पल पहनने के लिए दी जाती है लोगों को, जिससे वो चर, जब तेंदूपत्ता बीनने के लिए जाए तो उनके पैरों पे कांटा वगैरह ना गड़े।
ऑप्शन देखिए पचास प्रतिशत, साठ प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत और सत्तर प्रतिशत। तो मध्य प्रदेश तेंदुपत्ते के उत्पादन में संपूर्ण भारत में साठ प्रतिशत उत्पादन अकेले करता है। तो इस हिसाब से मध्य प्रदेश तेंदुपत्ता उत्पादन में प्रथम राज्य है। यह है तेंदुपत्ता, देखिए इससे बनाई जाती हैं पत्तलें, ये इनके बंडल्स बन रहे हैं और फिर बंडलों से पत्तलें बनाई जाती हैं, दोने बनाए जाते हैं। कत्था निर्माण के लिए किस वृक्ष का प्रयोग किया जाता है? देखिए जैसी बात होती है ना कत्था, तो कत्था आपको पता होगा कि पान में कत्था लगता है, जब हम पान बनाते हैं तब कत्था लगता है। कुछ लोग सुपारी के साथ भी कत्था खाते हैं। तो उसी कत्थे के निर्माण के लिए किस वृक्ष की आवश्यकता होती है, तो पेड़ कौन सा लगता है? ऑप्शन है पियल, पलास, खैर और हर्रा। देखिए हर्रा वृक्ष की बात करें तो ये है औषधीय वृक्ष है एक विशेष प्रकार का, और ये औषधि बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। वहीं पलास वृक्ष की बात करते हैं तो इससे रंगों का निर्माण किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा खैर वृक्ष। कत्थे का जो निर्माण है वो खैर वृक्ष के द्वारा ही किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। मध्य प्रदेश राज्य में वन अनुसंधान संस्थान देहरादून का क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ स्थित है? मतलब जो हमारा राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान है जिसका कार्यालय देहरादून में है, उसका क्षेत्रीय कार्यालय मध्य प्रदेश में कहाँ है? भोपाल, इंदौर, जबलपुर और ग्वालियर। तो उसका सही आंसर होगा जबलपुर जो है वह इसका क्षेत्रीय कार्यालय है, Option number B. Madhya Pradesh राज्य में वन नीति के संबंध पर असत्य कथन चुनिए। मध्य प्रदेश राज्य की पहली वन नीति 1972 को लागू की गई थी। मध्य प्रदेश राज्य की नवीन वन नीति 2005 को लागू की गई थी। इस नीति में इमारती लकड़ी का उत्पादन होता है। वर्तमान नीति में जन भागीदारी से वनों का विकास किया जा रहा है। मतलब ये सिर्फ कथन है जिसमें आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा गलत है कौन सा सही है। तो पहला वाला जो है ये गलत कथन है, क्योंकि मध्य प्रदेश राज्य की पहली वन नीति उन्नीस सौ बावन में लागू की गई थी। देखिए बावन, बावन में लग रहा है ना कि वन, तो बावन से आपको याद रखना है वन। तो उन्नीस सौ बावन में मध्य प्रदेश राज्य की पहली वन नीति लागू की गई थी तो और उन्नीस सौ बहत्तर में नहीं की गई थी। इस कारण से ये जो क्वेश्चन है ये हो जाएगा असत्य। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान किस वर्ष स्थापित किया गया था? यहाँ बात भारत के पहले राष्ट्रीय उद्यान की हो रही है, तो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान वर्ष 1938, 1940, 1936, उन्नीस सौ उनचालीस। तो इसका सही आंसर होगा 1940 में भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। मध्य प्रदेश राज्य में kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना अभ्यारण्य के रूप में कब की गई थी? देखिए kanha किसली की जैसे ही हम बात करते हैं ना तो आपको हिंट होगा कि कहाँ पे स्थित है, तो मंडला में स्थित है।
सर्वाधिक बाघ यहाँ पर मिलते हैं। इसके साथ ही साथ में kanha किसली जो राष्ट्रीय उद्यान है वो पहले अभय वन था, फिर अभ्यारण्य बना, अभ्यारण्य बनने के बाद राष्ट्रीय उद्यान बना, उसके बाद प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हुआ। इसके साथ ही साथ में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है 940 वर्ग किलोमीटर के साथ में। ऑप्शन देखिए 1955, 1933, 1952, 1974। तो बात करते हैं मध्य प्रदेश राष्ट्र में kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान की अभ्यारण्य बनने की, कि ये अभ्यारण्य कब बना। तो वर्ष उन्नीस सौ बावन में मध्य प्रदेश में kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य बना। देखिए कैसे याद रखना है, 1933 में ये अभयवन बना था, उन्नीस सौ बावन में यह अभ्यारण्य बना, 1955 में ये राष्ट्रीय उद्यान बना और 1974 में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। ये ऑप्शन भी एकदम सेम वैसे ही है ना, उन्नीस सौ बावन में ये अभ्यारण्य बना, 1933 में अभयवन बना, 1955 में राष्ट्रीय उद्यान और 1974 में हम देखते हैं प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? पेंच, इंदौर, बालाघाट, छिंदवाड़ा और बैतूल। देखिए जब हम पेंच राष्ट्रीय उद्यान की बात करते हैं ना, तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो है वो छिंदवाड़ा जिले के अंतर्गत आता है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के संबंध में असत्य कथन बताइए। पहला, यह राष्ट्रीय उद्यान होशंगाबाद जिले में स्थित है। दूसरा, इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना वर्ष 1987 में की गई थी। 2009 में यूनेस्को द्वारा यहाँ स्थित पचमढ़ी को बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था। और सभी कथन असत्य हैं। आपको क्या बताना है? असत्य बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये सारे बिल्कुल सही हैं कि इसकी स्थापना होशंगाबाद जिले में की गई थी 1987 में और 2009 में यहाँ स्थित पचमढ़ी को यूनेस्को में शामिल किया गया था। तो सभी कथन जो है वो असत्य हैं। ये, ये जो ऑप्शन है ये असत्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। प्रदेश का एकमात्र रेप्टाइल पार्क कहाँ स्थित है? प्रदेश के एकमात्र रेप्टाइल पार्क की जब हम बात करते हैं, देखिए प्रदेश का जो एकमात्र स्नेक पार्क है वो वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में स्थित है। वैसे ही प्रदेश का एकमात्र रेप्टाइल पार्क पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान और kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान। तो एकमात्र रेप्टाइल पार्क जो है वो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पे स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। निम्न कथनों पे सही वचन का चयन कीजिए। माधव राष्ट्रीय उद्यान, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान और संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। देखिए सबसे पहले डायनासोर जो है वो धार पे है, तो आपको देख लेना है कि तीन का सी कहाँ का है, तीन का सी, तीन का सी। तो ये दोनों तो पहले ही एलिमिनेट होकर कट गए कि ये दोनों नहीं है।
फिर बात कर लेते हैं जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान की। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो है वो डिंडौरी जिले में स्थित है। तो दो का एक कहाँ है? दो का एक, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। बाकियों को भी देख लेते हैं हम। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान जो है वो ऑप्शन नंबर डी सीधी की तरफ आता है और माधव राष्ट्रीय उद्यान जो है वो शिवपुरी जिले में स्थित है। इस हिसाब से आपका आंसर जो हो जाएगा वो होगा B A C D, B A C D option number C आपका सही आंसर है। प्रदेश का एकमात्र सर्प उद्यान या स्नेक पार्क कहाँ स्थित है? इसका आंसर मैं दे चुकी हूँ। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, पालपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और ओमकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान। देखिए ओमकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान जो है वो खंडवा में है, वन विहार भोपाल में है, पालपुर कूनो शिवपुरी में है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पन्ना जिले के अंतर्गत आता है। तो इसका आंसर होगा वन विहार राष्ट्रीय उद्यान। शहीद अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? खेल, वन, चित्रकला और संगीत। देखिए खेल के क्षेत्र में नहीं दिया जाता क्योंकि इसके क्षेत्र में विक्रम पुरस्कार, एकलव्य पुरस्कार, प्रभाष जोशी पुरस्कार आदि पुरस्कार दिए जाते हैं। संगीत के क्षेत्र में बात करें तो लता मंगेशकर पुरस्कार, तानसेन सम्मान, इसके साथ में कुमार गंधर्व सम्मान। तो वन क्षेत्र की बात करें तो बिल्कुल यह वन क्षेत्र में दिया जाता है, वन क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाली संस्थाओं को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रदेश का वह एकमात्र अभ्यारण्य जिसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया है, राला मंडल, चंबल, सरदारपुर और रातापानी। देखिए जब इन अभ्यारण्यों की हम बात करते हैं तो राला मंडल जो अभ्यारण्य है यह इंदौर जिले में स्थित है। सरदारपुर अभ्यारण्य की बात करते हैं तो यह धार के पास स्थित है। चंबल अभ्यारण्य की बात करते हैं तो यह मुरैना के पास में स्थित है। रातापानी अभ्यारण्य की बात करें तो यह प्रदेश का एकमात्र वह राष्ट्रीय अभ्यारण्य है जिसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया है, रातापानी अभ्यारण्य। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। मध्य प्रदेश में स्थित केन नदी को किस राष्ट्रीय उद्यान की जीवन रेखा कहा जाता है? वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान और सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। देखिए जब बात कर रहे हैं केन नदी की तो केन नदी जो है वह पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की जीवन रेखा कहलाती है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान वह राष्ट्रीय उद्यान है जहां पे सर्वाधिक बाघों का घनत्व है और यहीं पर बाघों का डीएनए टेस्ट भी कराया जा रहा है। गिद्ध के संरक्षण के लिए वर्तमान में कौन सा कार्यक्रम चलाया जा रहा है? देखिए जब हम गिद्धों की बात करते हैं ना तो ये है गिद्ध, और गिद्धों के संरक्षण के लिए बहुत सारे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, परंतु मध्य प्रदेश में save me, operation Indradhanush, operation Panchhi और ऑपरेशन अस्तित्व। तो गिद्धों के संरक्षण के लिए ऑपरेशन अस्तित्व चलाया जा रहा है, इसका अर्थ होगा ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। ऑपरेशन इंद्रधनुष जो है इसका संबंध टीकाकरण से है।
प्रदेश का सबसे बड़ा पक्षी अभ्यारण्य कौन सा है? गंगऊ अभ्यारण्य, पनपठा अभ्यारण्य, नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य और सैलाना अभ्यारण्य। देखिए प्रदेश के सबसे बड़े पक्षी अभ्यारण्य की बात हो रही है तो प्रदेश का सबसे बड़ा पक्षी अभ्यारण्य सैलाना अभ्यारण्य है। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। असत्य कथन का चयन कीजिए। इसमें से आपको ये देखना है कि इनमें से कौन सा अभ्यारण्य इन जिलों में स्थित नहीं है। नौरादेही अभ्यारण्य सागर, गंगऊ अभ्यारण्य पन्ना, चंबल अभ्यारण्य भिंड और सिधौरी अभ्यारण्य शहडोल। देखिए तो इसका आंसर होगा सिधौरी अभ्यारण्य शहडोल, क्योंकि ये शहडोल में नहीं बल्कि रायसेन में स्थित है। इस कारण से ऑप्शन नंबर फोर या फिर ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा, ए बी सी और डी। तो सिधौरी अभ्यारण्य जो है वो रायसेन जिले में स्थित है। प्रदेश का पहला पक्षी तीर्थ कहाँ खोला गया है या कहाँ स्थित है? धनौरा, धरौदा, इंदौर, मंडीदीप, रायसेन, झातला ग्राम, नीमच, भदभदा, भोपाल। देखिए जब बात कर रहे हैं प्रदेश के पहले पक्षी तीर्थ की तो आपको पता होगा मंडीदीप रायसेन जो है वो एक औद्योगिक केंद्र है, तो यहाँ पर पक्षियों को रखना तो संभव बिल्कुल नहीं है। झातला ग्राम नीमच की बात करें तो यह मध्य प्रदेश का पहला ग्राम न्यायालय खोला गया था। भदभदा भोपाल की बात करें तो यह इंडस्ट्रियल एरिया है, तो यहाँ भी पक्षी अभ्यारण्य संभव नहीं है। धरौदा इंदौर को ही पक्षी तीर्थ स्थल घोषित किया गया है। kanha किस लिए राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? किन जीवों के कारण से? शेरों के लिए, गायों के लिए, हाथियों के लिए और बाघों के लिए। उसका सही आंसर होगा बाघों के लिए। मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र सफेद बाघों के लिए जाना जाता है? बुंदेलखंड, मालवा, बघेलखंड और निमाड़। देखिए जैसे आप बात करते हैं ना सफेद बाघों की, तो आपको पता होगा कि सफेद बाघ अर्थात व्हाइट टाइगर सफारी जो है वो मध्य प्रदेश के सतना जिले के अंतर्गत आता है। व्हाइट टाइगर सफारी सतना जिले के अंतर्गत आता है। वहीं सफेद शेरों की भूमि जो है वो रीवा जिले को कहा जाता है और ये आता है बघेलखंड के अंतर्गत। इस कारण से इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बघेलखंड। ये है सफेद बाघ। और इसके साथ में अगर बात करें कि पहला सफेद बाघ जो अभी तक का मध्य प्रदेश में देखा गया उसका नाम था मोहन। इसे रीवा के महाराज जी ने पकड़कर अपने क्षेत्र में रख लिया था। मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कहाँ की गई है, कहाँ स्थित है? सीधी, डिंडौरी, शिवपुरी और खंडवा। देखिए जैसे ही आपको जीवाश्म याद आए ना तो आपको पता होगा जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान अर्थात घुघवा जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो है वो डिंडौरी जिले में स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? गांधी सागर, रातापनी, रालामंडल और ओरछा। तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य जो है वो रालामंडल अभ्यारण्य है और रालामंडल अभ्यारण्य जो है वो इंदौर जिले में स्थित है।
kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है? शिवपुरी, शहडोल, मंडला और पन्ना। तो kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान जो है वो मंडला जिले के अंतर्गत आता है, इसका कुछ क्षेत्र बालाघाट जिले के अंतर्गत भी आता है। मध्य प्रदेश में जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र कहाँ घोषित किया गया है? बांधवगढ़, शिवपुरी, पचमढ़ी और छतरपुर। देखिए जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र जो है वो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत महादेव पर्वत श्रेणी के अंतर्गत पचमढ़ी को घोषित किया गया है। तो ऑप्शन आपका सी जो है वो पचमढ़ी सही आंसर होगा। जीवाश्मी अवशेषों के लिए प्रसिद्ध है घुघुआ, सुहागी पहाड़, भीमबेटका की पहाड़ी और मैहर। देखिए मैहर की बात करें तो मैहर में माता शारदा का प्रसिद्ध मंदिर है। भीमबेटका की पहाड़ी की बात करें तो यह गुफा चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। सुहागी पहाड़ी की बात करें तो यह पहाड़ यहाँ पे पत्थरों की नक्काशी देखने को मिलती है। घुघुआ जो है वह जीवाश्मों के लिए प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ पर घुघुआ जीवाश्म नेशनल पार्क भी बनाया गया है। उत्कृष्ट इमारती लकड़ी प्रदान करने वाले वृक्ष का नाम कौन सा है? सागवन, शाल, हल्दू और बबूल। देखिए जब बात करें इमारती लकड़ी की तो सबसे ज़्यादा अच्छी इमारती लकड़ी जो है वो सागौन वृक्ष की मानी जाती है, जो कि प्रदेश में सर्वाधिक भी पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा, सागौन को ही सागवन भी कहा जाता है। बबूल के पेड़ में वैसे भी बहुत सारे की, अ, कांटे लगे होते हैं और जो है बहुत पतला सा पेड़ होता है तो उसकी लकड़ी उतनी उपयोगी नहीं होती। मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान को प्रोजेक्ट टाइगर में सबसे पहले शामिल किया गया था? क्या आपसे ऑप्शन में पूछ रहे हैं संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान या फिर kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान? ये यहाँ से गलत हो गया है। तो ये राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में पूछ रहा है कि किसे सबसे पहले प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। इसका आंसर है kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। देखिए भूर सिंह बारासिंगा निम्न में से कौन से राष्ट्रीय उद्यान के शुभंकर के रूप में चुना गया है? भूर सिंह द बारासिंगा हमने बहुत बार बात कर ली। राष्ट्रीय उद्यान की बात करते हैं पेंच राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। देखिए जो भूर सिंह जो बारासिंगा है यह kanha किसली राष्ट्रीय उद्यान का शुभंकर है और ये जो शुभंकर है ना ये ब्रेडरी प्रजाति से संबंधित है और साथ ही साथ में इसे 2017 में शुभंकर जारी किया गया था। इसकी डिज़ाइन रोहन चक्रवर्ती जी के द्वारा दी गई है। ये आपको ये है शुभंकर भूर सिंह the barasingha. Okay friends, thank you so much. हमारी वीडियो आज की यहीं पर समाप्त होती है। नेक्स्ट वीडियो से हम मिलेंगे और इसमें आगे अलग-अलग वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को कवर करेंगे। Thank you.